नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम चिराग है, मैं एक शराबी हूँ।
हाय चिराग भाई।
आवाज हाय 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 सभी दो, नमस्कार नमस्कार भाई, सभी दोस्तों को मेरा नमस्कार।
हाय चिराग भाई।
सबसे पहले तो मैं नवजीवन ग्रुप इंडिया का बहुत आभारी हूँ कि मेरा gratitude देने के लिए मुझे आज आमंत्रित किया, इधर सर्विस का मौका मिला मुझे आज ग्रुप की तरफ से, मैं आभारी हूँ। नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम चिराग है, शराबी हूँ। ईश्वर की कृपा, Alcoholics Anonymous, आप सभी भाइयों की मदद, स्पॉन्सर का मार्गदर्शन कि मुझे आज किसी तरह के शराब की जरूरत नहीं पड़ी और एक सुखी और समाधानकारी जीवन जी रहा हूँ। दोस्तों, आज शराब से दूर हूँ और बहुत खुश हूँ। दोस्तों, एक एक दिन करके जो आज ये दस साल कंप्लीट हुए हैं और जो मैं जिंदगी जी रहा हूँ, वो जिंदगी मैंने सपने में भी नहीं सोची थी कि मेरा एक दिन ऐसा आएगा और मैं इसको, ये मेरे साथ आज की जो ये जिंदगी है मेरी, आज की जो ये मेरी जिंदगी है वो मैं जो जी रहा हूँ उसके लिए मैं ईश्वर का बहुत आभारी हूँ, आप सभी भाइयों का बहुत आभारी हूँ। मैं तो ये आज मेरा sharing करूंगा जो मेरा आके ही सीखा हूँ और मुझे ये जिंदगी मिलेगी। ग्यारह साल alcoholic के आया था Alcoholics Anonymous में, मेरे जिंदगी के हर क्षेत्र में हुई थी। जो शराब मेरी जिंदगी में आधी बोतल बियर बन के आया, आधा गिलास बियर बन के आया था, वो काफी हद तक बढ़ गई थी। तकरीबन एक खंबा एक पैक विस्की तक चला गया था और मेरी सब बर्बादियां हुई थी। शराब मेरे सामने मेरा सब कुछ ले गई। शराब के कारण ही मेरी सब कुछ बर्बादियां हुई, लेकिन मेरी को वो चीज दिखती ही नहीं थी और मुझे शराब के प्रति बहुत प्यार था। जो शराब आधा गिलास बियर बन के आई थी वो धीरे धीरे बढ़ी, उसके साथ साथ मेरी जो बर्बादियां होनी थी शराब के कारण वो भी शुरू हो गई थी। दुष्परिणाम आने चालू हो गए थे, लेकिन मेरे को दिख नहीं रहा था, मैं समझ नहीं रहा था। शराब के कारण पहली दुष्परिणाम ये आया कि मेरा एजुकेशन अधूरा रहा। ग्रेजुएट होने के बाद मैं आगे पढ़ना चाहता था, दो साल तक एक्सटर्नल स्टूडेंट में पढ़ा भी था, लेकिन तीसरे साल मैंने वो दोनों साल का मार्कशीट फाड़ के जला दिया। यार क्या ये पागलपंती थी मेरी, मैं ये क्यों हो रहा था मेरे को समझ नहीं आ रहा था, क्योंकि शराब ही मेरी जिंदगी को चला रही थी। ये दोस्तों, शराब मेरी जिंदगी को चलाए उसमें बहुत साल लगे, तकरीबन पाँच छह साल लग गए मेरे को alcoholic बनने में। यहाँ जो डेफिनेशन मेरे को समझ में आया उसके हिसाब से मैं बोल सकता हूँ कि पाँच छह साल लगे थे मुझे alcoholic बनने में। पहले जो शराब मेरी जिंदगी में आई थी वो मेरे को जब जब मौका मिलता था तब तब पीता था। फिर वो शराब महीने में एक बार हुई, फिर महीने में दो बार हुई, फिर हफ्ते में एक बार, फिर हफ्ते में दो बार। और एक, एक टाइम ऐसा आया कि जब मेरी जॉब दमन में लगी तब वो शराब डेली हो गई। मैं डेली दो क्वार्टर शराब पी के घर पे आता था और वो दो क्वार्टर को मैं मेरी लिमिट समझता था और मैं ये समझता था कि मैं दो क्वार्टर पी के घर पे जाता हूँ और किसी को पता नहीं चलता है और मैं मेरी लाइफ अल्कोहल दारू के साथ मैनेज कर सकता हूँ। और मेरे घर पे वो चीज मेरी माँ को पता चल गई थी, क्योंकि मैं दारू पी के जाता था और हमेशा नहीं पिया हुआ हो ऐसा मैं दिखाने की कोशिश करता था। और उसमें मैं एक बार मेरी माँ ने मेरे को बोल दिया कि भाई तू दारू पी के आता है, हमको पता है, तू क्यों फोकट में नाटक करता है, दारू नहीं पिया हो ऐसा दिखाने का। तो दोस्तों ये एक ऐसी बात थी, एक के एक लड़का शराब पीता है और उसके माँ बाप को घर में पता है, तो ये चीज एक एक को शर्म आनी चाहिए, मेरी को मेरे को कुछ पछतावा होना चाहिए, उसके बदले मेरे को माफी मांगनी चाहिए उसके लिए। तो ना तो मुझे कोई शर्म आई, ना तो मुझे कोई पछतावा हुआ, ना ही मैंने माफी मांगी और ना ही मैं शराब छोड़ दूंगा ऐसा कुछ बोला। उल्टा मैं दिल ही दिल में बहुत खुश हुआ, यार मैं शराब पीता हूँ ये तो इन लोगों को पता है, मैं फोकट में लिमिट में पी के आता हूँ। और दोस्तों दूसरे ही दिन से मेरी शराब डबल हो गई और वो डबल हुई, उसके साथ साथ घर पे देरी से आना चालू हो गया। फिर मेरी माँ पूछती कि तू दारू पी के क्यों आया, तब मेरा मम्मी के साथ झगड़ा चालू हो जाता था। मैं हमेशा बोलता था कि मैं कमाता हूँ, मैं पीता हूँ, तेरे बाप के पैसे से थोड़ी पीता हूँ। तो ये चीज चालू हो गई और उसके कारण जब मेरे को मेरी माँ कुछ ज्यादा बोलती थी तो मैं घर में चीजें तोड़फोड़ करता था, मेरी माँ को मारता था, पिताजी को गाली देता था, आजू बाजू वाले कोई समझाने आए तो उन लोगों के साथ भी गलत तरीके से बात करता था। तो इन शॉर्ट किसी की बात को सुनने की या समझने की मैं कोशिश ही नहीं किया और मेरे में एक ऐसा घमंड आ गया था कि यार मैं कमाता हूँ, मैं पीता हूँ, इन लोगों को क्या तकलीफ है इस। लेकिन तकलीफ थी दोस्तों, जो शराब मैं पी के सुबह उठता था दूसरे दिन और मैं जब दिया बत्ती करता था तो ना तो अगले दिन का हैंगओवर रहता था और ना ही दूसरे दिन का पीने की कोई तलब रहती थी सुबह में। तो भी मैं मैं सुबह में उठ के मेरी माँ मर जाए वैसी प्रेयर करता था और वही जलता हुआ दिया छोड़ के मैं जॉब पे जाता था तो मेरी माँ मैं मर जाऊं ऐसी प्रेयर करती। तो कुछ तो बर्बादियां की होगी मैंने मेरे घर में, मेरे मेरी माँ के साथ, उनको भावनाओं के साथ मैंने कुछ तो गलत किया होगा तो ही तो वो मर जाऊं ऐसी प्रार्थना करती थी। दोस्तों वो मर जाऊं ऐसी प्रार्थना एक साल, दो साल, तीन साल, पांच साल में नहीं हुई। वो मेरी शराब बंद करवाने के अनेक प्रयत्न कर चुकी थी, मेरी जान के बाहर, मेरी जान में वो बहुत प्रयास किया था उसने, पर आखिर में वो मेरे को शराब पी के मरता देख नहीं सकती थी रोज। इसके लिए वो भगवान से प्रार्थना करती थी कि बेवड़ा अभी मर जाए तो अच्छा, वो छोटे मैं भी छोटू। तो इस तरह की बर्बादियां हुई। शराब के कारण ही मेरी पढ़ाई अधूरी रही, मैं कहीं नौकरी में सेट नहीं हो पाया, मेरे घर में, मेरे दोस्त लोगों में, मेरे समाज में, मेरे रिश्तेदारों में, काम की जगह पे सबके साथ मैंने रिलेशन खराब कर दिए थे। मैं कोई भी काम की जगह, दोस्त लोगों ने तो हकल ही दिया था अपनों में से, सगे वाले भी, रिश्तेदार भी, मैं उनके घर ना जाऊं वैसी दुआ करते थे। और रही बात मेरे परिवार में मेरी माँ की, तो वो तो खुद ही मैं मर जाऊं वैसी प्रेयर कर। तो एक ही घर में रहने के बावजूद भी हम अलग अलग देश में रह रहे हो, ऐसी मानसिक तौर पे दूरी आ गई थी। और मैं मेरी लाइफ दारू पी के एक आंधी धुन मौत की ओर दौड़ रहा था, वो पूरी दुनिया को दिखता था। और ये मेरे जो, मुझे जो बहुत प्यार करने वाले लोग थे, मुझे वो समझाते थे कि भाई तू मत पी, पहले मत पी ऐसा बोलते थे। लेकिन जब उनको लगने लगा कि ये अभी पुक्का बेवड़ा बन गया है, इसके हाथ से अभी शराब नहीं छूट सकती, तब मेरे को ये बोलने लगे कि भाई तू लिमिट में पी, घर पे लाके पी, पंद्रह दिन में एक बार पी, अच्छी ब्रांड का पी। लेकिन अभी उन लोगों को कौन समझाए यार कि ये सब मैं करके आया हूँ, मैं मैं छोड़ना चाहता हूँ लेकिन नहीं छूटती है ये। शराब से दूर रहने के कई प्रयास मेरे असफल रह चुके हैं और मेरी कोई ब्रांड भी नहीं बची है और मेरा पीने का कोई समय भी नहीं बचा है। तो जो लोग थोड़ा बहुत पीते थे वो मेरे को समझाने आते थे, तब मैं उनको बोलता था भाई तुम लोग कौन सा नारियल पानी पीते हो या गंगा जल पीते हो, तुम लोग भी तो दारू ही पीते हो, लेकिन तुम क्या है कि पैसे वाले हो और थोड़ा लिमिट में पीते हो, तो वो ढके हुए रह गए और मैं, मेरे पास पैसे नहीं है और मैं थोड़ी ज्यादा पीता हूँ तो मैं बेवड़ा बन के मार्केट में आ गया। दोस्तों ये जो मैं थोड़ी ज्यादा पीता हूँ ये बोलता था वो सिर्फ बोलने के लिए था, लेकिन वो मुझे पता था कि उनका और मेरे पीने का जो पैटर्न था वो बिल्कुल अलग था। वो एक पैक दो पैक पीते थे और तीन पैक पीने के बाद वॉमिट कर देने वाले को मैंने देखा है मेरे साथ, और मैं एक क्वार्टर दो क्वार्टर तीन क्वार्टर इस तरह पीता था। मैं दो क्वार्टर के बाद चखना मंगाता था, ऐसा बेवड़ा था मैं। तो और उसके उसमें भी मेरे दिमाग में जो शराब घुस गई थी उसी ने मेरे को जवाब दिया था कि तेरी कैपेसिटी ज्यादा है इसके लिए तू ज्यादा पीता है। और जो लोग जिंदगी में शराब नहीं पी वो लोग मेरे को अगर समझाने के लिए आते थे तो मैं उनको ये बोलता था कि भाई आप लोगों ने कभी शराब पी है? नहीं पी है आपने शराब, पहले शराब पियो, शराब में क्या मजा है वो देखो, बाद में मेरे को समझाने के लिए आने का। तो इस तरह से सभी लोग मुझे समझा समझा कर भी थक गए और फिर मुझे अपने हाल पे छोड़ दिया। और मैं मेरी जिंदगी को शराब के साथ चला सकता हूँ ये वहम लेके मैं जीता रहा। मेरी बर्बादियां चालू ही थी, उसमें कोई सुधार नहीं हो रहा था, बिगड़ ही रहे थे। जो पहले पांच दस पंद्रह आदमी के प्रति खुन्नस थी वो सौ डेढ़ सौ तक चली गई थी। मेरी को मेरी भावनाएं स्थिर नहीं थी, मेरी को हर बात में छोटी छोटी बात में गुस्सा आता था। मैं मेरी जिंदगी में जो करना चाहता था और नहीं कर पाया उसके लिए हमेशा दूसरे को जिम्मेदार ठहराता था। मेरी को ऐसा ही लगता था कि पूरी दुनिया खराब है यार, मैं उसके लिए दारू पीता हूँ। अगर ये दुनिया में सब लोग सुधर जाएंगे, मेरे माँ बाप, मेरे भाई, मेरे दोस्त लोग, मेरे समाज वाले, मेरे रिश्तेदार, मेरे जो काम पे रखा है वो लोग, वो सब खराब है यार, वो उनकी वजह से मैं दारू पीता हूँ। अगर ये लोग सुधर जाएंगे ना तो मेरी शराब चुटकी में बंद हो जाएगी और शराब ही मेरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। अगर मेरी शराब बंद हो गई तो ये तो मैं एक बहुत जल्द ठीक कर दूँगा, ये अपने आप ठीक हो जाएगा। दोस्तों, लेकिन ये मेरा सबसे बड़ा वहम था, वो ए में आने के बाद मेरे को शराब से दूरी मिलने के बाद पता चला मेरे को वो चीज़। तो ये सब होता गया। शराब के साथ भी एक टाइम ऐसा आया फिर कि मेरी सारी बर्बादियाँ हो चुकी थी, मेरे में कुछ बचा नहीं था, शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से, मैं भावनात्मक रूप से मेरे में कुछ बाकी नहीं बचा था। मेरे में बचा था तो सिर्फ़ पछतावा, शर्म, डर, आत्मदया, पैसे की चिंता, सभी तरह की बर्बादियाँ हो चुकी थी। तो उसके कारण मैं अपने आप को दोषी ठहरा रहा था कि यार मैंने शराब पी के मेरी ज़िंदगी की वाट लगा दी, मैं अपनी नज़रों में भी गिर गया फिर। और मुझे ऐसा लगने लगा कि दुनिया में मेरा कोई है ही नहीं, अभी मैं इधर जी के क्या करूँगा, मुझे कोई समझने वाला नहीं है, मेरी बात कोई सुनता नहीं है, मुझे कोई प्यार नहीं करता है, मेरी कोई जगह पे गिनती नहीं है, सब जगह से मैं जाऊँ या ना जाऊँ किसी को कोई फर्क ही नहीं पड़ता, तो मैं इधर जी के क्या करूँगा। अभी सब जगह से मेरी बर्बादियाँ हो चुकी थी, मेरा कोई था ही नहीं, तो मैं शराब का सहारा नहीं लूँगा तो क्या करूँगा। तो ऐसे हालात में मेरे को डिप्रेशन का शिकार हुआ मैं, और मेरे को मरने के ख्याल आए। और मैंने दोस्तों चार बार सुसाइड अटेम्प्ट किया, और उसमें से एक बार तो मैंने मेरी मम्मी के सामने किया था। तो मेरी माँ ने मेरे को बोला कि तेरे को जल्दी ये गोली, नींद का गोली खाना है और जल्दी खा, जल्दी मर, ताकि तू भी छूटे और हम भी छूटे। दोस्तों मैंने कितनी बर्बादियाँ की होगी कि मेरी माँ मेरे को जहर खाओ और जल्दी मरो ऐसा बोलने पे मजबूर हो गई। जो माँ जिसने मुझे नौ महीने अपने पेट में रखा, जन्म दिया, पढ़ाया लिखाया, बड़ा किया, इंसान बनाया, मुझे रिश्ते नाते समझाए, दुनियादारी सिखाई, ये समाज में मैं रह सकूँ उसके काबिल बनाया, एक इंसान बनाया था मुझे, और वही माँ मैं मर जाऊँ ऐसी प्रार्थना करने लगी थी। तो उसका सीधा मतलब ये था कि मैं एक इंसान नहीं बचा था, मेरी आत्मा मर चुकी थी। मैं और मेरी शराब बाकी की दुनिया जाए भाड़ में, वो वो सोच लेके मैं जीता था, और मेरी अकड़ बच गई थी और कुछ नहीं बचा था। और ये चार चार बार सुसाइड अटेम्प्ट, एक बार जहर नींद का गोली, दो बार जहर, एक बार रेलवे ट्रैक, फिर भी नहीं मरा मैं। तो मैंने भगवान के साथ भी मेरे रिश्ते खराब कर लिए कि भगवान तू मुझे सजा देने के लिए ज़िंदा रखा है, मेरा नसीब एक तो तुमने खराब कर दिया, मेरी किस्मत ऐसी लिखी तुमने कि मैं बर्बादी की ओर चला गया। भगवान तुम चाहते तो मेरी ज़िंदगी बच, बच सकती थी, मैं संवर सकती थी, मैं अच्छी तरह जी सकता था, लेकिन तुमने ही मुझे बेवड़ा बनाया। और आज मैं जब मैं मरना चाहता हूँ तब तुम मुझे मार भी नहीं रहे हो, मुझे बचा रहे हो बार बार। तो मैं भगवान को दोषी ठहरा रहा था। हकीकत में देखा जाए तो ईश्वर की वो कृपा थी मेरे पे। मैं जब ऑटो में से उतरता था तो ऑटो वाले को पैसा दिया कि नहीं दिया वो मेरे को पता नहीं था, लेकिन मैं सिक्स लेन का highway, highway number 48 Bombay Delhi highway है, वो बहुत व्यस्त हाईवे है, चौबीसों घंटे उस पे से वाहन की आवागमन होती रहती है और वो फ्री नहीं रहता है। वो हाईवे में बगैर आजू बाजू देखे मैं क्रॉस करता था, तो वो ग्रेस ऑफ़ गॉड थी यार, क्या था वो। लेकिन मेरे को उस टाइम पे वो चीज समझ में ही नहीं आई थी और मैं पीता रहा। और जब मेरी ज़िंदगी शराब के साथ भी नहीं चली, चल सकती थी और शराब के बगैर भी नहीं चल सकती थी, मेरे अंदर ना तो जीने की कोई होप बची थी और ना ही मैं मेरी ज़िंदगी को ठीक कर पाऊँगा ऐसी कोई उम्मीद थी मेरे को। मैं टोटली बैंकर आध्यात्मिक रूप से भी, विचारों के रूप से मैं गिर चुका था और मैं मरने के लिए फिर शराब पीने लगा था। शराब छोड़ना चाहता था लेकिन ऑब्सेशन आए तब क्या करने का वो मेरे को पता नहीं था और मेरे को मानसिक आकर्षण, मेंटली ऑब्सेशन इतना तेज़ी से आता था कि मैं उसको रोक नहीं पाता था मेरे तरीके से। मेरी इच्छा होने के बावजूद भी शराब नहीं पीने की इच्छा थी मेरे में, फिर भी जब शराब पीने की तलब आए तब मैं उसको नहीं रोक सकता था और मुझे थोड़ी शराब पी लूँ तो अच्छा लगेगा ये सोच के पीने के लिए जाता था और बहुत सारी शराब पी के मैं आता था। तो ये चीज़ मैं इधर आया, मेरे को 30 सितंबर 2012 जब ये कंडीशन हो गई मेरी ऐसी हालत, तब 30 सितंबर 2012 आज का दिन एग्जैक्ट 10 साल पहले सुबह साढ़े सात बजे मुझे alcoholics anonymous का मैसेज मिला। दो मेंबर मेरे घर पे आए, मेरे को एक सवाल पूछा, भाई तेरे को पीनी है कि छोड़नी है? तब मैं रो पड़ा कि इधर पीना ही कौन चाहता है, मैं तो छोड़ना चाहता हूँ पर छूटती नहीं है। तो तब वो भाई ने मुझे बोला कि अगर आपकी शराब छोड़ने की एक बाल जितनी भी इच्छा है तो तुम शराब के सामने आधी लड़ाई जीत गया समझ लो। दोस्तों ये बात सुन के मेरे को एक अजीब महसूस हुआ दिमाग में कुछ, क्योंकि मेरे alcoholism में तकरीबन 300 लोग मुझे समझाने के लिए आए थे। सबने यही कहा था कि शराब खराब है, तू छोड़ दे, तू बेवड़ा बन गया है, शराब तेरे काम की नहीं है, लिमिट में पी, घर पे लाके पी, अच्छी ब्रांड का पी, ये सब फालतू की बातें बोलते थे। ये ऐसी बातें मेरे को किसी ने नहीं बोली थी। और जब इन्होंने ये बात बोली तब मेरे को एक आशा जगी कि भाई ये बोल रहे हैं तो उनके पास कुछ होगा, कुछ ना कुछ तो होगा, कुछ दवाई गोली होगी वो देंगे, पता नहीं था। लेकिन उन्होंने फिर अपनी बात चालू की, उन्होंने मुझे ये अपने बारे में बताया वो कैसे थे और उनको ये alcoholics anonymous में आने के बाद वो कैसा जी रहे हैं। उन्होंने तकरीबन 22 साल अपनी जिंदगी में शराब पी थी और जो बर्बादियाँ की थी उसके बारे में थोड़ा बहुत मुझे बताया। फिर वो 11 साल सोबर थे, मेरे को मैसेज दिया तब, तो उन्होंने अपनी 11 साल की सोबराइटी के बारे में मेरे को बताया और मेरी को एक आशा बंध गई उनके प्रति। उनके उनकी बातें सुन के मेरे को ऐसा लगा कि मैं इन लोगों के साथ जुड़ा रहूँगा तो मेरी शराब रुक जाएगी, ये मेरे को एक आशा जगी। लेकिन मेरे को खुद के ऊपर भरोसा नहीं था, क्योंकि शराब छोड़ने की कई बार मेरी इच्छा थी और वो नाकामयाब हो चुकी थी। सुबह नहीं पीने का निर्धार और शाम को फिर एक बार शराब पीने की तलब लगना और फिर ढेर सारी शराब पीना, ये मेरी रूटीन बन गई थी। तो ये चीज को जब मैं सोचा तब मेरी को मेरे पे खुद पे भरोसा नहीं था, लेकिन इन भाइयों की बातों पे मुझे आशा जगी और उन्होंने मुझे बोला कि भाई इसके लिए मीटिंग करना पड़ेगा।
तो दोस्तों 30 सितंबर 2012 को मेरे को मैसेज मिला और 2 अक्टूबर मतलब तीन दिन, ये तीन दिन मेरे इनिशियल स्पॉन्सर ने बहत्तर घंटे शुरुआत के दारू से दूर होने के बहत्तर घंटे एक alcoholic के लिए बहुत क्रिटिकल होते हैं। तो वो बहत्तर घंटे मेरी को मेरे इनिशियल स्पॉन्सर ने संभाला एक छोटे बच्चे की तरह। जो छोटा बच्चा कमज़ोर पैदा होता है और उसको जो कांच की पेटी में रखते हैं अस्पताल में, तो मेरे को उससे भी अच्छी तरह से उन्होंने संभाला। और मेरे को फिर तीसरे दिन मीटिंग करवाया। शराब नहीं पिया था दोस्तों, लेकिन दिलो दिमाग में कोई ख्याल नहीं थे, कोई जो आशा थी कि क्या अभी मैं, आशा तो थी लेकिन विश्वास मेरे को नहीं था खुद पे, तो वो क्या होगा क्या नहीं, वो वो एक कसमकस भरी सवाल लेके मैं मीटिंग रूम में दाखिल हुआ। मीटिंग रूम में गया तो नया भाई मेरा स्वागत हुआ, मुझे गले लगाया। उधर मेरे को पता चला कि ये एक बीमारी है। मेरे को सबसे बड़ा आश्वासन मीटिंग रूम में पहली मीटिंग में मिला कि भाई एक alcoholic जो होता है वो खराब आदमी नहीं होता है, पागल आदमी नहीं होता है, वो एक बीमार आदमी होता है और मैं मेरी बीमारी के लिए जिम्मेदार नहीं हूँ। दोस्तों ये सुनने के बाद मेरी को एक अपराध भाव था, मैं अपनी नजरों में जो गिर गया था, मैं खराब इंसान था, ये जो सोच रहा था, तो मैंने पहले तो खुद को अपने आप को माफ किया। ये मेरी जर्नी चालू हो गई, ये में मेरी प्रगति की कि मैंने खुद को माफ किया। फिर मेरे को बताया कि ये बीमारी है, मानसिक आकर्षण है, शारीरिक एलर्जी है और आध्यात्मिक अधःपतन है। और मेडिकल साइंस में ये बीमारी से बचने की दवा अभी तक दवाई गोली इंजेक्शन कुछ बना नहीं है। और मीटिंग रूम में भाई लोग sharing कर रहे थे, कोई भाई 22 साल सोबर, मेरा इनिशियल स्पॉन्सर 11 साल सोबर, कोई भाई 8 साल, कोई भाई 6 साल, कोई भाई 2 साल सोबर। तो एक बाजू बोल रहे थे कि बीमारी है, दूसरी बाजू बोल रहे हैं कि इसकी कोई दवा नहीं है और बोल रहे हैं कि इतने साल शराब से दूर है, तो ये पॉसिबल कैसे हुआ? तब मुझे बताया गया शराब छूटती नहीं है भाई, शराब को एक दिन के हिसाब से रोका जा सकता है। और दोस्तों मेरे को ये one day at a time का जो स्लोगन दिया वो मेरे को बहुत अच्छा लगा, क्योंकि जब मैं शराब छोड़ने की आ, सोचता था तब मेरे को दूसरा ख्याल तुरंत ही आता था कि यार तेरी शराब रुक जाएगी तो तू जिएगा कैसे। तो यहाँ मेरे को कहा गया कि सिर्फ आज का दिन, one day at a time, आज का दिन तुम्हें शराब नहीं पीनी है और आज का दिन अगर तुम शराब नहीं पियोगे तो मर नहीं जाओगे। दोस्तों ये बात मुझे बहुत अच्छी लगी। मुझे जब पीता था तब मेंटली ऑब्सेशन आए तब क्या करने का वो पता नहीं था, लेकिन यहाँ Alcoholics Anonymous में मेरे भाई लोगों ने मुझे बताया ऑब्सेशन नहीं आए उसके लिए क्या करने का है। तो ऑब्सेशन नहीं आए उसके लिए मुझे होल्ड का प्रोग्राम दिया, hungry angry lonely and tired. बोले भूखा मत रहे, गुस्सा मत कर, अकेला मत रहे, जरूरत से ज्यादा काम मत कर, और उसके साथ साथ मीटिंग कर, लिटरेचर पढ़, मेंबर लोगों के साथ टच में रहे, अपने आप को बिजी रखने की कोशिश कर, कोई भी गलत सोच आए, शराब पीने का मन करे, डिस्टर्बेंस लगे तो किसी मेंबर के साथ फोन करके बात कर।
दोस्तों, जब मैं ए में आया, मेरा पहला मीटिंग था तो मेरे घर वाले को मेरे पे भरोसा नहीं था। मैं मेरा विश्वास खो चुका था मेरे परिवार के प्रति। मेरे पास मोबाइल नहीं था। मेरे इनिशियल स्पॉन्सर ने मुझे मोबाइल ला के दिया और वो पहला दिन मेरा alcoholics anonymous का और मेरी ड्यूटी का पहला दिन, नई जॉब का पहला दिन मेरे को कंपनी पे छोड़ के आए और कंपनी पे से जब मेरा छुट्टी होता था तो मेरे घर तक आने में तकरीबन मेरे को 45-50 मिनट लगते थे और वो 45 से 50 मिनट तक मेरे इनिशियल स्पॉन्सर का फोन चालू रहता था। और मेरी को ऐसा लगता था कि मैं मेरे बलबूते पे शराब से दूर हूँ, लेकिन हकीकत ये थी कि मैं उनके साथ बातचीत करते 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 मेरे दिमाग को किस तरह से डाइवर्ट कर देते थे मेरे को पता ही नहीं चलता था। और दोस्तों, इस तरह की मदद मुझे मिली। जो विश्वास मेरे परिवार ने मेरे पे नहीं किया, उससे ज्यादा विश्वास ये भाई लोगों ने किया। जो प्यार मुझे परिवार में से नहीं मिला था वो मैं गंवा चुका था। परिवार से नहीं मिला था ऐसा नहीं, लेकिन मैं वो प्यार को ठुकरा चुका था। वो प्यार मुझे मिला। एक मेरी को मेरी मेरी को सुनने वाले मिले, मेरी बात को समझने वाले मिले, क्योंकि एक अंधा ही अंधे का दर्द जानता है, वैसे ही मेरे जैसे बेवड़े का दर्द एक मेरा सुधरा हुआ भाई जो शराबियत में अपना सब कुछ गंवा के आया है और सोबर है आज, उसके पास अनुभव है, वही जानता है। तो मेरी को मेरे जैसे लोग मिले इधर, मेरी बातों को सुनने वाले, समझने वाले, मेरी भावनाओं को समझने वाले, मुझे प्यार करने वाले। और वो प्यार कैसा प्यार यार, अनकंडीशनल लव, किसी भी तरह के बगैर स्वार्थ का प्यार। सिर्फ एक ही आशा है उनको, एक ही स्वार्थ है कि आज हमारे पास जो है वो उसको मिले, यही तमन्ना है उनकी। और वो मेरे को अच्छा लगा। और मेरे को जो पहले दिन जो लगा था कि अगर मैं इन लोगों के साथ जुड़ा रहूंगा तो मेरी शराब रुक जाएगी, और वो चीज को मैंने पकड़ लिया और मीटिंग करता गया। मेरे को याद है, मैं जब ए में आया तब मेरे पास बाइक भी नहीं था, तो मेरे ही इनिशियल स्पॉन्सर ने मेरे को कंपनी के गेट तक लेने के लिए आते थे, दमन का मीटिंग करवाते थे, नाश्ता करवाते थे और शाम को फिर वापस मेरे को मेरे घर पे छोड़ देते थे। दोस्तों, कौन करता है ऐसा आज के समय में? अभी जो टाइम चल रहा है, इधर किसी के पास किसी के खर्चा करने के लिए समय और पैसा नहीं है, तो alcoholics anonymous का मेंबर ही ये कर सकता है दूसरे के लिए। तो मेरे साथ किया, मुझे बहुत मदद मिली। दोस्तों, मैंने ये होल्ड का प्रोग्राम फॉलो किया, मीटिंग की, लिटरेचर क्या पढ़ना, थोड़ा बहुत पढ़ता था मैं, ज्यादा पढ़ने का शौक नहीं था मुझे, मैं दैनिक चिंतन पढ़ता था बस। तो उसके कारण मेरा जो शराब के प्रति जो आकर्षण रहता था वो निकल गया। और मैंने मेरे भाई लोगों के अनुभव से मेंटली ऑब्सेशन और फिजिकल एलर्जी को सुना, उनके अनुभव, मेरे अनुभव, उनके दुष्परिणाम, मेरे दुष्परिणाम एक मैच करके देखे तो यार हुबहू मिलते थे। वो मेरी कहानी उनकी जुबानी बोल रहे थे, ऐसा मेरे को लगता था। तो मैंने उनकी बात शराब के मामले में बिल्कुल मान ली और मैं शराब से दूर हो। शराब से दूर होने के बाद मेरी जो जो फ़र्स्ट स्टेप का जो दूसरा हिस्सा है, ज़िंदगी अनियंत्रित है तो वो चीज़ को मैं एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं था, क्योंकि मेरा अहंकार उसमें बीच में आ रहा था। मेरे व्यक्तिगत संबंध किधर भी ठीक नहीं थे, मेरी भावनाएँ अस्त व्यस्त ही थी, मेरे को गुस्सा बहुत आता था, डर बहुत लगता था, पैसे के मामले में मेरा कोई मैनेजमेंट नहीं था। मैं हमेशा कोई भी जगह पे जाता था तो अपने आप को तनाव और दुर्दशा का शिकार बना लेता था। ये जब बिग बुक पे पढ़ा तब मेरे को समझ में आया, यार मेरे साथ ये सब कुछ हो रहा है, लेकिन मैं मान्य करने के लिए तैयार नहीं था। मैंने शराब के मामले में किसी भी भाई के अनुभव की तुलना नहीं की, क्योंकि मैं, मेरा ही इतना रॉक बॉटम देख चुका था कि मेरे को बचा ही नहीं था मेरे पास कुछ तुलना करने के लिए। लेकिन मैंने वही तुलना ये प्रोग्राम को लेने के मामले में की। मैं ये सोचता था कि जो ये कोई भाई अस्पताल में एडमिट था, कोई भाई पागल खाने में एडमिट था, कोई कहाँ किसी की बीबी भाग गई थी, किसी को ढेर सारा कर्जा था, तो मेरा ये सब नहीं हुआ था। जिसके साथ ये सब कुछ हुआ उसको ये स्टेप पर करना चाहिए और अपनी आध्यात्मिक परिस्थिति को ठीक करना चाहिए। और मैं जो था वो शराब छोड़ने के बाद जो मेरे को अच्छी जॉब मिल गई थी ग्यारह महीने के बाद, ढाई गुना पगार वाली जॉब मिल गई थी, पैसे आने लगे थे, थोड़े बहुत बचने भी लगे थे, कपड़े अच्छे हो गए थे, आ, वो घर में जो झगड़े दारू पी के रोज होता था वो बंद हो गए थे। हालाँकि वो पंद्रह दिन में महीने में एक आध बार होता था, लेकिन वो डेली की जो किचकिच मच मच रहती थी वो बंद हो गई थी। दोस्त लोगों ने भी कहीं ना कहीं मुझे स्वीकार किया था, समाज ने भी, मेरे रिश्तेदारों ने भी मुझे स्वीकार कर लिया था। लेकिन इन सब के बावजूद भी मैं इन लोगों को नहीं समझ पाया था, इन लोगों को नहीं स्वीकार पाया था। मेरे को सबके प्रति खुन्नस थी और मैं जो मेरी बाहरी रूप से जो तरक्की हुई थी पैसे के मामले में, कपड़ों के मामले में, जो रिश्तेदारों ने मुझे स्वीकार कर लिया, कहीं ना कहीं पे मेरी नौकरी धंधा बराबर से सेट हो गया, तो मैं उसी को शराब का रुकना और पैसे का आना और मेरी जो बाह्य रूप से जो प्रगति हुई उसी को मैं मेरी रिकवरी समझने की गलती कर बैठा और ये प्रोग्राम के प्रति ध्यान नहीं दिया, पूरी प्रामाणिकता नहीं लगाई और मैं हमेशा डिस्टर्ब रहता था। ये जो हमारी अनमैनेजेबिलिटी के जो आठ सवाल थे उसमें से आठों आठ में मेरी हाँ थी, लेकिन मैं वो स्वीकार नहीं किया था, क्योंकि स्वीकार करता तो मेरा अहंकार वो मानने के लिए तैयार नहीं था, मानने के लिए तो मेरे को समझने के लिए समझने नहीं देता था। तो ऐसा ज़िंदगी चलता रहा, शराब से दूरी, भौतिकता में प्रगति, लेकिन घर में जो झगड़े डेली होते थे वो पंद्रह दिन में महीने में एक बार होते थे, गाली गलौज भी होती थी, मेरे को गुस्सा बात बात में आता था, मैं हमेशा अपनी मनमर्जी चलाता था, किसी की भावनाओं को समझना, किसी के विचारों को समझना, किसी की हाँ में हाँ मिलाना, ये मेरे में था ही नहीं। और मैं शराब से दूर होके मेरे परिवार के ऊपर एहसान किया हो, मेरे माँ बाप के ऊपर सब बहुत बड़ा एहसान किया हो, ये जताता था। और उन लोगों को मैं मेरी आवाज सुनो बस, अभी पहले आप मेरी गिनती नहीं करते थे, मेरी नहीं सुनते थे, अभी मैं दारू नहीं पी रहा हूँ, पैसे कमा रहा हूँ, पैसे दे रहा हूँ, पैसों से जो भी जिम्मेदारियां निभा सके वैसी मैं जिम्मेदारियां निभा रहा हूँ, तो अब तुम मेरी बात सुनो, बस ये बात मेरे में आ। तो इसके कारण मुझे बहुत मार पड़ा। मेरे सब कैरेक्टर डिफेक्ट मैं प्रैक्टिस करता था, मेरे को बहुत सारा डर था, फाइनेंशियल इनसिक्योरिटी थी, मैंने जो कांड किए थे वो खुल नहीं जाए उसका डर था, और मुझे एक आ, शादी नहीं होगी क्या इसकी चिंता रहती थी, पैसे आएंगे कि नहीं आएंगे, मेरी जिंदगी अच्छी तरह से जाएगी कि नहीं जाएगी। समाज में दोस्त लोगों ने स्वीकार कर लिया था, फिर भी मुझे वो ज्यादा मान सम्मान चाहिए था। तो मेरे को ऐसा लगता था कि वो लोग मुझे पूरी तरह से स्वीकार के मान सम्मान देंगे कि नहीं देंगे, ऐसा मेरे को फील होता था। यार ये मेरी भावनाओं में जो अनबैलेंस था, मैं उसी के कारण डिस्टर्ब रहता था, और वो मेरा डिस्टर्बेंस मैं एक जगह पे होता था, उसके कारण मैं हर जगह पे फिर डिस्टर्बेंस ही फैलाता था। इधर घर काम और मीटिंग कहा गया है, तो मैं मीटिंग में अलग जिंदगी, घर में अलग जिंदगी और काम पे अलग जिंदगी, जो ड्यूअल पर्सनालिटी बोला गया है एक alcoholic का, मैं वो दोहरी जिंदगी जी रहा था। मैं जहां सबसे कम समय बिताता था, मतलब के मीटिंग रूम, उधर मैं सबसे अच्छा रहता था, और जिधर मैं सबसे ज्यादा समय बिताता था वो था मेरा घर, तो मैं उधर किसी की कदर नहीं करता था। हमारा प्रोग्राम तो कहता है चैरिटी बिगिंस एट होम, अच्छे कार्य की शुरुआत घर से होनी चाहिए। लेकिन मैं क्या जिंदगी जी रहा था यार, क्योंकि मेरे में ये प्रोग्राम को सही तरह से लेने की दाना ऑनेस्टी ही नहीं थी। मैं तो सिर्फ यही मानता था कि मैं शराब से दूर हूँ और पैसे कमा रहा हूँ, मेरी जिम्मेदारियां हो सके निभा रहा हूँ, अभी मेरी को कोई जरूरत नहीं है तुम लोगों की बातें सुनने की। और ये, ये इसके कारण बहुत लड़ाई झगड़े होते थे। सोबराइटी में मैंने नौ महीने के बाद ही मैंने खाने का थाली फेंक दिया था। उसी दिन मुझे पता चल गया था कि मेरी प्रॉब्लम शराब नहीं है, मेरी प्रॉब्लम कुछ और है। और जब मेरे इनिशियल स्पॉन्सर से बात हुई और मैं उन्होंने मेरे को बताया कि भाई तुम लोगों को किताब दिया है उसको पढ़ो, वो पढ़ने के लिए दी है, तुमको धूल खाने के लिए नहीं दिया है उधर। तो मैं पढ़ना चालू किया, तो बिग बुक पढ़ते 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 ज्यादा कुछ समझ में नहीं आया, लेकिन इतना समझ में आ गया कि मेरी प्रॉब्लम शराब नहीं है और मेरी कोई भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन भी शराब नहीं है। मेरी शराब, मेरी प्रॉब्लम अगर कोई है तो वो है मैं खुद, मेरे जो स्वभाव है वो मेरे प्रॉब्लम। मैं अपनी मनमर्जी चलाता था, वो मेरा प्रॉब्लम था। किसी की बात नहीं सुनता था, हमेशा मैं मेरे स्वार्थ को आगे रखता था। किसी के प्रति समर्पण, किसी की बात को सुनना, समर्थन करना, किसी का सम्मान करना, ये मेरे में था ही नहीं। पहले मैं और मेरी शराब थे और अभी मैं और मेरा घमंड, वो दो जी रहे। लेकिन दोस्तों इसी दौरान बहुत सारी तकलीफें भी मेरे में आई। मेरे को हर जगह पे मेरे को ये मेंबर काम आए, मैं उसके लिए आभारी हूँ यार इन सबका। मेरी सोबराइटी के कुछ छह ही महीने थे और मेरे पिताजी का एक ऑपरेशन करना पड़ा हरण्य का, तो मेरे को छुट्टी नहीं दिया मेरे सेठ ने। तो एक ए मेंबर को मैंने रिक्वेस्ट की तो मेरे पिताजी का ऑपरेशन किया तो मेरे वो मेंबर जाके खड़े रहे ऑपरेशन थिएटर के बाहर। वो मेरे को ऐसा बोला कि तुम जाओ उधर, मैं हूँ इधर, कुछ नहीं, कुछ भी होगा मैं हूँ इधर, तुम अपना जाओ, छुट्टी नहीं मिला तो। मेरे को उधर हम फिर मेरे पिताजी का, मेरी सोबराइटी के कुछ दो या ढाई साल एग्जैक्ट याद नहीं मुझे, तो मेरे पिताजी को कैंसर हुआ, तो उनके कैंसर का ऑपरेशन करवाना था। दोस्तों मेरी जेब में इतने पैसे नहीं थे कि मैं मेरे पिताजी का ऑपरेशन करवा सकूँ, तो वापस मैं टेंशन में आ गया। भावनात्मक रूप से तो अस्थिर पहले ही था, लेकिन ये जो ऐसी प्रॉब्लम आती है तो बेवड़ा करता कुछ नहीं है, सिर्फ डिस्टर्ब होता है और वो जो डिस्टर्ब हुई भावनाओं को लेके ऐसा माहौल खराब कर देता है। और मैंने भी वही किया, लेकिन मेंबरों से बात की तो मेरे को बोला कि यार तू अस्पताल में तो ले जा, बाकी का सब हो जाएगा। अरे यार ऐसे कैसे हो जाएगा, उधर जाएँगे तो पहले तो डिपॉजिट मांगेगा, डिपॉजिट के बाद काम चालू होगा आगे। तो मेरे पास तो वो भी नहीं, लेकिन फिर भी एक रेफरेंस मिला हमको कैंसर अस्पताल का, और जो रेफरेंस हम लेके गए थे उसके हिसाब से हमको उधर डिपॉजिट नहीं भरना पड़ा। और दोस्तों मेरे पिताजी का ऑपरेशन का अगला दिन से वो आईसीयू में थे और ऑपरेशन के दो दिन बाद भी उसको आईसीयू में रखा, तो तीन दिन तक मैं आईसीयू में, बाहरी दुनिया से मेरा संपर्क कट चुका था पूरी तरह से। और वो अस्पताल का माहौल और आईसीयू में बैठा रहने का, दिन रात ना खाने पीने का ठिकाना, ना सोने का ठिकाना, ना किसी मेंबर से कांटेक्ट। दोस्तों मेरी जो दिमागी तौर से जो अस्थिरता थी वो बहुत बिखर गई थी, बहुत बढ़ गई थी। मैं डॉक्टर और नर्स लोगों के साथ गलत तरीके से बात करने लगा था। तब मेरी मम्मी ने मेरे यहाँ के एक सीनियर मेंबर, मेरे इनिशियल स्पॉन्सर को फोन किया, बोले चिराग डिस्टर्ब हो रहा है, आप उसके साथ बात करो। तो उन्होंने क्या किया कि हम जिस सिटी में एडमिट थे उधर के एक मेंबर को फोन किया, बोले हमारे एक भाई है, उसके पिताजी ये अस्पताल में एडमिट है, तो आप वो जाओ उसको मीटिंग करो, उसका मीटिंग का जरूरत है। दोस्तों वो भाई मेरे को मीटिंग के टाइम पे अस्पताल पे लेने के लिए आए, मेरे को मीटिंग में ले गए, मेरे को बोला कि भाई तेरे दिलो दिमाग में जो कुछ भी चल रहा है वो शेयर कर। दोस्तों मेरे को sharing करने का पूरा टाइम दिया उन लोगों ने, ध्यान से सुना। फिर मीटिंग खत्म हुई तो दो मेंबर, दो तीन मेंबर रुके, उन्होंने मेरे को समझाया कि भाई चिराग तुम जो कर रहे हो वो ठीक है, पिताजी की सेवा कर रहे हो, लेकिन जो तुम जो शेयर किया उस पर से हमको लगता है कि तुम छोड़ दो ये सब चीज अपने हाथ से, तुम नहीं कर सकते इसको ठीक, तुम भगवान पे छोड़ो और अपनी मर्जी जो है चलाना बंद कर दो। अगर तुम ये चीज में और आगे बढ़ोगे तो तुम अपने पिताजी के साथ जो अभी हो वो भी तुम हट जाओगे। तो दोस्तों बोले प्रेयर कर भगवान से। तो दोस्तों मैंने उन लोगों की बात सुनी और मैंने ईश्वर से प्रेयर किया और दोस्तों, मेरे पिताजी का वो फिर सत्रह दिन बाद छुट्टी भी हो गई, पैसे का भी इंतज़ाम हो गया। तो ये कैसे हुआ यार? ये ये ईश्वर पे भरोसा करके जो मेरी को आत्मा शांति मिली थी, वो थर्ड स्टेप था मेरा। मेरे को तब कुछ पता नहीं था, मैं कुछ प्रोग्राम पे था ही नहीं। जानता था सब कुछ, लेकिन किया कुछ नहीं था। तो ये थर्ड स्टेप मेरा वो वो बार हुआ कि बगैर डिपॉजिट के इतनी बड़ी कैंसर हॉस्पिटल नवसारी की, उसमें बगैर डिपॉजिट के ऑपरेशन हो गया तो वो काम किसने किया मेरा? मेरा ईश्वर ने किया था वो काम। लेकिन मैं वो चीज़ को देख नहीं पाता था, क्योंकि मेरे आगे मेरी मन मर्ज़ी की और मेरे अहंकार का पर्दा था। लेकिन दोस्तों हो गया सब कुछ। फिर उस सोबराइटी मेरी चालू ही थी और मेरी जो तकलीफें थी वो भी चालू थी, लेकिन साथ में साथ में प्रोग्राम भी थोड़ा बहुत मैं जो सुनता था उसको एक्शन में लेता था तो मेरे हाथ में शराब तो नहीं आई दोस्तों। सोबराइटी के शुरुआत के पाँच साल में मेरी शादी सात बार तय होके टूट गई। कभी दो तीन बार सगाई होके टूटी, दो एक बार तो मैंने मिठाई भी बांट दी थी मीटिंग रूम में। तो, तो और जो मीटिंग रूम में मैं एक मीटिंग में मिठाई बांटा, उसी मीटिंग में जाके मेरे को बोलना पड़ा कि वो लड़की ने शादी के लिए मना कर दिया, मैं बेवड़ा हूँ बोल के। तो दोस्तों इतना होने के बाद जो चिराग कोई लड़की उसके और हंस के देख ले तो भी दारू पीता था, और कोई उसको इग्नोर करे तो भी दारू पीता था। तो शराब से दूरी थी तकरीबन तीन साल की, और एक लड़की ने मेरे को तू बेवड़ा है, तेरे साथ मैं शादी नहीं करूँगी ऐसा बोला, फिर भी मुझे शराब की ज़रूरत नहीं पड़ी। वो सिर्फ़ और सिर्फ़ ये जो प्रोग्राम है जिसपे मैं थोड़ी बहुत कोशिश, जो बीमारी को समझ के मैं कुछ भी हो जाए आज का दिन शराब नहीं पीने का, ये जो दिमाग में ठोक दी थी वो बात को, वो बेस मेरा जो मज़बूत था उसके कारण मैं शराब नहीं पिया। और शराब नहीं पी उसके साथ साथ मैंने वो लड़की के प्रति खुन्नस भी नहीं रखी, क्योंकि मैं ये पढ़ा था बिग बुक में कि खुन्नस मेरा एक नंबर का दुश्मन है, अगर मैं खुन्नस रखूँगा तो मैं ही दारू पीऊँगा। तो दोस्तों मैं दारू पीने से डरता था, इसके लिए मैंने खुन्नस भी नहीं रखी। लेकिन फिर मेरी और तीन चार बार शादी टूटी तो मेरे को भरोसा उठ गया यार भगवान पे। मैं मेरे हिसाब से एक अच्छी लड़की मिले मेरी और मेरी शादी हो जाए और मैं अच्छी तरह से जीऊं मेरी लाइफ, ऐसा चाहता था। लेकिन ईश्वर की इच्छा कुछ और थी। तो दोस्तों सोबराइटी के पाँच साल बाद मेरी सात बार शादी टूट के आठवीं बार शादी हुई। मुझे बीवी भी बहुत अच्छी मिली और शादी होने के बाद कुछ दिन अच्छे गए, लेकिन बाद में मेरे में डर आया और पछतावा भी आया, क्योंकि मैं जो शराब पिया था, मैं एक बेवड़ा था, मेरी वाइफ को नहीं बताया था, मेरे में कई सारे कैरेक्टर डिफेक्ट थे, वो मैं प्रैक्टिस करता था, वो भी उसको पता नहीं था।
तो और मेरा एक गर्लफ्रेंड थी, और गर्लफ्रेंड के साथ तो मेरे लफड़े हुए थे, वो वो मैं किसी उसको नहीं बताया था, तो उसका डर था मुझे कि शायद वो लड़की वो आजू बाजू में ही थी हमारे, तो वो आके बोल देगी इधर आ गई तो। तो जब जब मैं मेरी वाइफ के साथ बैठता था तो मेरी को या तो पछतावा होता था या डर लगता था, और फिर मैं होता था भावनात्मक रूप से अस्थिर, चिड़चिड़ा और बेचैन। जो ये बिग बुक में लिखा है वो मेरे साथ हुआ, चिड़चिड़ा, बेचैन और असंतुष्ट। और उसके कारण मेरे सभी जगह पे जो कैरेक्टर डिफेक्ट थे वो सभी जगह पे खुल के बाहर आए और मैंने भावनात्मक रूप से सबको नुकसान पहुंचाया। क्योंकि एक डिस्टर्ब माइंड में कभी भी अच्छे ख्याल किधर से आते थे, वो तो फिर दूसरे के प्रति खुन्नस ही पालेगा, गुस्सा ही करेगा, दूसरे की भावनाओं को ठेस ही पहुंचाएगा। और मैंने ऐसा ही किया। फिर मेरे को लगा कि यार ये चीज बहुत लंबा नहीं चलेगी, मेरे को किसी के साथ इसके बारे में बात करनी चाहिए। तो एक मेंबर से बात किया, सीनियर से, तो उनको पता था सात बार शादी टूटी वो, तो बोले कि चिराग अभी मत बता, थोड़ा टाइम निकल जाने दे, तुम्हारा बॉन्डिंग अच्छा हो जाने दे वाइफ के साथ, बाद में हम बताएंगे। लेकिन मेरे को कुछ चैन नहीं पड़ा, बेवड़ा ना अपनी मर्जी घुसेड़ने की जो पुरानी आदत, तो मैंने दूसरे एक मेंबर को बात किया, तो उनकी वाइफ भी एल मेंबर थी, तो उनको मैं बोला, तो बोले तेरी को अगर पछतावा हो रहा है, तेरी वाइफ को तू झूठ बोल के जी रहा है, डिसऑनेस्टी से जी रहा है, ऐसा तेरे को लगता है, तो तू प्रोग्राम पे है, तो एक काम कर भाई, वो मेंबर ने बोला थर्ड स्टेप याद कर, तूने किया है कि नहीं किया है। उन्होंने मेरे को वापस थर्ड स्टेप करवाया, बोले तू सब डर निकाल दे और तेरी इच्छा और तेरी जो जिंदगी है वो ईश्वर को दे दे, जो करेगा ईश्वर अच्छा करेगा, तू बोल दे। तो दोस्तों मैंने मेरी वाइफ को वो चीज बताई, रात को नौ बजे से बैठा था, सुबह तीन बजे तक, वो छह घंटे में मैंने पूरा पूरा alcoholism बताया, सब कुछ बता दिया। और उसको बाद में पूछा कि भाई हमारी शादी को छह ही महीना हुआ है, अगर तुम मेरे से अलग होना चाहती है तो हो सकती है। तब मेरी वाइफ ने, सब बोलते हैं कि बेवड़े को वाइफ अच्छी मिलती है, मेरे में वो साबित हुआ। मेरी वाइफ ने मेरे को बोला कि आप जो अभी बता रहे हो वो तो आपका पास्ट है, और आपका पास्ट कैसा था उसके साथ मुझे कोई लेना देना नहीं है, आप आज कैसे हो उसके साथ मेरे को लेना देना है, और आप आज जैसे हो वैसे मैं आपके साथ पूरी जिंदगी बिताने के लिए तैयार हूँ। और दोस्तों जो डर, जो पछतावा लेके मैं जी रहा था उसमें से मुझे एक आजादी मिली, वो था मेरा फिफ्थ स्टेप, बगैर लिखे हुए किया हुआ फिफ्थ स्टेप था मेरा वो। तो ये मेरी जिंदगी की कहानी, मेरा लेखा जोखा बगैर लिखे मैंने मेरी वाइफ को बताया, तो वो मेरे को कहीं ना कहीं उसमें शांति मिली। और दोस्तों पूरी तरह से चलने लगा। लेकिन यह कहा गया है कि हो सके तो आप अपना फिफ्थ स्टेप अपने स्पॉन्सर के साथ की। तो स्पॉन्सर के साथ फिफ्थ स्टेप करने से क्या होता है, मेरी को मेरा एग्जैक्ट रॉन्ग, मेरा नेचर जो है, मेरा कैरेक्टर डिफेक्ट, वो मेरा स्पॉन्सर मुझे बता सकता है, और मेरे को उपाय योजना में उसका आखिरी कॉलम उपाय योजना में उसका उपाय भी बताता है। तो मेरी वाइफ को तो ये सब पता नहीं था इन्वेंट्री के बारे में, वो तो बेचारी क्या, मेरे को मेरा पति कितना अच्छा है, मेरे को अपनी सारी जिंदगी के बारे में बता दिया, सोच के मुझे माफ कर दिया और अपना लिया, और हमारी जिंदगी खुशी खुशी चलने लगी।
दोस्तों, उसी दौरान पिताजी का दूसरी बार कैंसर का ऑपरेशन, लेकिन उस बार मैं बहुत शांत, कोई खलबलाहट नहीं थी, कोई चिंता नहीं थी, कोई टेंशन नहीं, पैसे किधर से आएँगे, क्या होगा, कुछ टेंशन नहीं। वापस उसी अस्पताल में गए, दूसरी बार भी ऑपरेशन हुआ, आधा पैसा में ऑपरेशन हो गया और हम वापस आ तो ये हो गया। लेकिन शराब से दूरी, ये सब भौतिकता में तरक्की, सबन सब जगह अच्छे होने लगे। लेकिन मेरी को जो मेरा एग्जैक्ट रॉन्ग पता ही नहीं चला था, जिसके कारण मैं बहुत दुखी हुआ। तो जब ये मैंने ईमानदारी से फोर स्टेप लिखा ही नहीं था, लेकिन ये लॉकडाउन आया। लॉकडाउन में ऑनलाइन मीटिंग में ज्वाइंट हुआ। ऑनलाइन मीटिंग में ज्वाइंट होने के बाद मेरे को एक अच्छा स्पॉन्सर मिला। उसके मार्गदर्शन में मैंने मेरा फोर स्टेप लिखा, फिफ्थ स्टेप के बारे में उनके साथ बातचीत की। मेरे को मेरा एग्जैक्ट नेचर वापस पता चला, यार शादी हो गई थी, मेरी बीबी बहुत अच्छी मिली थी, दारू नहीं पी रहा था, लेकिन मैं उसकी भावनाओं को ठेस पहुँचा रहा था। वो किस तरह मेरे गुस्से के कारण, मेरी मनमर्जी के कारण, मेरे परफेक्शन का जो मैं आग्रही था, सब चीज में मुझे जो परफेक्ट चाहिए था, वो स्वभाव के कारण खाने पीने में जो मैं जो क्या बोलते हैं उसको, गलतियाँ निकालता था, उसके कारण मैंने बहुत ठेस पहुंचाई उसको। लेकिन ये जब प्रोग्राम जब ईमानदारी से लिखा और मैंने, मेरे को पता चला, मैंने जिस जिस को नुकसान पहुँचाया था वो लिखा, तो दोस्तों ये चार से लेके नौ पायरी जो मेरी क्लीन हाउस की है, वो जब मैंने पूरी ईमानदारी से की और नाइन स्टेप मेरा आज भी चालू है। कई अमेंट्स ऐसे हैं जो मैं कर नहीं सकता, कई अमेंट्स है जो मैं अभी नहीं कर सकता, और कई अमेंट्स है कि मैं चाहूँ तो भी नहीं हो सकता है। वैसे है तो नाइन स्टेप आज भी चालू है, लेकिन आज मैं मेरी जिंदगी जो है वो one day at a time के हिसाब से बारह पायरी पे जीता हूँ। तो क्या होता है, बारह पायरी जीने में मेरे को कोई बहुत खुशी मिलती है। जो जो शराब से दूरी मिली और मेरी जो जिंदगी चल रही थी, उससे जो आज शराब से दूरी और ये प्रोग्राम करने के बाद की जिंदगी, उसमें आसमान जमीन का फर्क है। पहले मैं एक नंबर का स्वार्थी था, पैसे का मैं एक रुपया नहीं छोड़ता था, किसी की मदद करने की भावना नहीं थी, और मैं सिर्फ मदद करता था तो किसी नए भाई को मदद करता था, वो भी फोन पे फिजिकली जाता था कहीं पर नजदीक में हो तो, तो फोन पे मदद करता था, और उसके कारण मेरे में अहंकार आता था कि मैंने उसको मदद किया, मैंने ये जो मैं मैं मेरा स्वार्थीपन, मैं और मेरा, मैं मतलब मेरा अहंकार और मेरा मतलब मेरा स्वार्थीपन, वो मुझे खाए जा रहा था। लेकिन ये जो स्टेप वर्क करने के बाद मेरी को ये चीज समझ में आ गई है कि मेरी इच्छा नहीं चलने वाली, मैं किसी भी तरह से इस दुनिया के किसी भी व्यक्ति को मेरे हिसाब से नहीं बदल सकता, किसी भी व्यक्ति, वस्तु, परिस्थिति को मुझे जैसी है वैसी स्वीकार करनी पड़ेगी। अगर मैं स्वीकार नहीं करूँगा तो हमेशा संघर्ष में रहूँगा, और संघर्ष मतलब मेरी इच्छा, और मेरी इच्छा मुझे बर्बाद ही करेगी। दारू पिलाए ना पिलाए वो तो अलग बात है, मैंने दारू नहीं पी, लेकिन जो मेरी आध्यात्मिक अधोगति हुई सोबराइटी में भी और ड्राई ड्रिंकर की जिंदगी में जिया, उसके लिए मैं किसको जिम्मेदार ठहरा हूँ? फिर मेरे को अगर शांति से जीना है तो ये प्रोग्राम को करना है और जो trust God, clean house and help other, ये मेरे को ये बारह स्टेप है इसमें, वो बारह स्टेप मेरे को डेली टू डेली जीने हैं। कहीं पे भी मेरी को गलती हो जाए तो उसका तुरंत स्वीकार करना है, उसके लिए मेरे को उसका जो ज़िम्मेदारी है वो लेना चाहिए। स्वीकार करना मतलब मेरी गलती है वो स्वीकार, उसकी ज़िम्मेदारी लेनी पड़ेगी और उसके लिए मेरे को एक आदमी को बोलना पड़ेगा, चाहे मेरा स्पॉन्सर हो, चाहे मेरा मीटिंग रूम में कोई मेंबर हो, फ़ोन पे हो, किसी न किसी को बोलना पड़ेगा। उसके कारण जो किसी को नुकसान हुआ है वो भरपाई करना पड़ेगा और किसी एक की मदद करनी पड़ेगी, एक की मदद करनी पड़ेगी। मुझे हर रोज नए भाई नहीं मिलेंगे तो मैं किसी की मदद कैसे करूँ? हेल्प्स अदर लिखा है, मैंने इस चीज को ये तरह पकड़ा है कि हेल्प्स अदर लिखा है, हेल्प्स alcoholic नहीं लिखा है। तो मैं कहाँ कहाँ मदद कर सकता हूँ? मैं सबके लिए सब कुछ नहीं कर सकता हूँ, लेकिन किसी के लिए कुछ तो कर सकता हूँ ना। तो आज मैं किसी के पास क्या पाऊँ, उससे अच्छा मैं किसी को क्या दे सकता हूँ, उसमें ध्यान देता हूँ। कई जगह पे मेरी सिर्फ़ उपस्थिति ही किसी को भावनात्मक रूप से शांति देती है तो मैं वो चीज़ करता हूँ। कहीं मेरे पैसे काम आते हैं तो मैं पैसे खर्चा करता हूँ, कहीं मेरा आ, समय काम आता है तो मैं समय देता हूँ। तो आज मेरे पास ईश्वर ने क्या दिया है उसका मैं आभारी हूँ। आज मेरी मेरी जो प्रार्थनाएँ है वो पूरी तरह बदल गई है। जो चिराग ए में आया तब ईश्वर के प्रति जो उसका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं था, वो चिराग आज अपने हर काम में ईश्वर को आगे रखता है। मेरी को जो दुनिया को देखने का दृष्टिकोण था वो पूरा चेंज हो गया है। ये बारह पायरी का प्रोग्राम करने से ये दुनिया को देखने का मेरा नज़रिया बदला है। जो दूसरे को दुखी करके या दूसरे को दुखी देख के खुश होता था, दूसरे की तरक्की से जलता था, अपने को हमेशा दूसरों से ऊँचा या नीचा समझता था और अपनी मनमर्जी के कारण हमेशा एक तूफ़ान ही चलाता था, वो चिराग आज कहीं ना कहीं तो भावनात्मक रूप से शांत है। मैं ये जो हमारे प्रोमिसेस जो लिखा है उसमें से कई बातें मैं मेरे अंदर सच होती हुई देख सकता हूँ। मेरा स्वार्थीपन निकल चुका है, मेरी आत्मकेंद्रितता निकल गई, मेरे डर निकल गए, परिस्थितियों को मैं जैसी है वैसी स्वीकार कर सकता हूँ। पहले जो मैं डर जाता था या डिस्टर्ब हो जाता था, आज वो परिस्थिति को मैं समझने की कोशिश करता हूँ और उसमें से कैसे बाहर निकले वो मेरे को समझ में आता है। आज मुझे कोई भी तकलीफ़ आए, कोई भी समस्या मेरे सामने आए तो उसके लिए कोई व्यक्ति जिम्मेदार है ये ऐसा मैं नहीं सोचता हूँ। मैं कहाँ जिम्मेदार हूँ और मैं अगर जिम्मेदार नहीं हूँ तो मैं इसमें से निकलने के लिए क्या कर सकता हूँ? मैं जब मेरे को सबसे बड़ा फ़ायदा तब चालू हुआ ए में आने के बाद जब मैंने दूसरे मेंबर्स का या दूसरे लोगों का जो मेरे साथ जुड़े हुए सभी लोग हैं उसका इन्वेंट्री लेना मैंने बंद किया और मेरा खुद का इन्वेंट्री लेना चालू किया। और खुद का इन्वेंट्री एक बार लेने से खत्म नहीं होता है। दसवीं पायरी के हिसाब से मुझे वो चार से नौ पायरी डेली टू डेली करना है।
मेरे को मेरे ईश्वर के साथ जो संबंध स्थापित होता है दस पायरी करने के बाद वो संबंध को बनाए रखने के लिए ग्यारहवीं पायरी करनी जरूरी है। और यहाँ कहा गया है कि भाई तुझे जो मिला है फोकट में मिला है तो फोकट में तू बांट उसको खुले हाथ से, तो ही तेरे पास वो टिक पाएगा। और दोस्तों सोबराइटी का जो एक साल था तब से ये चीज मैं मेरे इनिशियल स्पॉन्सर से सीखा हूँ कि दूसरे को मदद करने की भावना मेरे में तब से थी। मैं सोबराइटी के एक साल से लेके अभी तक वो चीज फॉलो करता हूँ। मैं डेली एक दो घंटा मेरे भाई लोगों के साथ बात करता हूँ और उससे मुझे बहुत शांति मिलती है। जो प्रोग्राम लिखा गया है मेरे जैसे बेवड़ों के लिए लिखा गया है, तो जिस तरह लिखा गया है उस तरह करना चाहिए और स्पॉन्सर की मदद लेके करना चाहिए। मैंने ये प्रोग्राम मेरे तरीके से आधा अधूरा करने की भी कोशिश की, उसका नुकसान भी उठाया और मैंने ये प्रोग्राम पूरी ईमानदारी से स्पॉन्सर लेके करने की कोशिश की और उसका फायदा भी मुझे मिला। तो
चिराग भाई टाइम देख लीजिए जरा, टाइम
हाँ, एक और ले लेता हूँ। तो ये प्रोग्राम इस तरह लिखा गया है कि अगर मैं उसको पूरी ईमानदारी से इधर ऑनेस्टी, ओपन माइंड और विलिंगनेस, ये तीनों तीन चीज में लगा के करूं तो मेरी जिंदगी बदल सकती है। मैं एक सुखी समाधानकारी happy joy and free life जी सकता हूँ। आज मुझे शराब के बंधन से मुक्ति मिली है, मेरी भावनाओं के मुक्ति मिली है, मेरे डर से मुझे मुक्ति मिली है। मैं कोई साधु संत नहीं बन गया हूँ, क्योंकि ये कल रात को ही बारह बजे जब मैं मेरी माँ के पैर छुआ तभी मेरी मम्मी ने मेरे को बोला कि बोले बेटा तेरा सब कुछ अच्छा हो गया है, लेकिन भगवान ने तेरा गुस्सा ले ले तो अच्छा है। इन शॉर्ट आज भी मेरे में तकलीफ है, खामी है, लेकिन आज मैं उसकी जिम्मेदारी लेता हूँ। आज मैं मेरे से जो होता है उसके लिए दूसरे को जिम्मेदार नहीं ठहराता हूँ। मैं जिम्मेदार कहाँ हूँ वो देखता हूँ, नुकसान भरपाई करता हूँ, ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ। और आज मैं एक गारंटी के साथ बोलता हूँ कि आज मैं जो जिंदगी जी रहा हूँ वो पूरी ईश्वर की देन है और ईश्वर कभी मेरे सामने नहीं आने वाला है। ईश्वर मेरे आजू बाजू के लोगों के जरिए, मेंबर्स के जरिए, मेरे परिवार के जरिए, मेरे दोस्त लोगों के जरिए, मेरे समाज के जरिए, मेरे काम की जगह पे लोग हैं, उसके जरिए वो अपनी बात मेरे तक पहुंचाएगा। अभी मेरा अगर क्लीन हाउस नहीं होगा, अंदर की अंतर्मन की सफाई नहीं होगी, तो मैं वो किसी की आवाज नहीं सुन पाऊंगा और मैं अपनी ही मनमर्जी चलाऊंगा। मेरे बहुत सारे ऐसे अनुभव रहे हैं जब मैंने अपनी मनमर्जी चलाई और दुखी हुआ, और जहां मैंने वो चीज को ईश्वर के ऊपर छोड़ दिया तब मेरे को शांति मिली। मैं जब संघर्ष में से समर्पण में जाता हूं तब मेरी आत्म शांति मिलने की शुरुआत हो जाती है। और ये प्रोग्राम बहुत ही अच्छा है, इसको जिस तरह लिखा गया है उस तरह पूरी ईमानदारी से करने से मुझे बहुत फायदा हुआ है। मेरे जो भी भाई है जो जुड़े हुए हैं आज मीटिंग में, जिसका स्पॉन्सर नहीं है, तो मैं हाथ जोड़ के उनको विनती करता हूं कि आप एक स्पॉन्सर लो और ये स्टेप पर करो, happy joy and free life जियो।
दोस्तों, आप लोगों ने मुझे इतनी शांति से सुना और ये नवजीवन ग्रुप India ने मुझे आज बोलने का मौका दिया, सर्विस करने का मौका लिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं बहुत आभारी हूँ आज आप सभी दोस्तों का और ईश्वर का, मेरे दोस्त लोगों का, फैमिली का। मैं जिधर जिधर जुड़ा हूँ वो सभी जगह पे मैं सबका आभारी हूँ, क्योंकि मेरे जैसे बेवड़े को उन लोगों ने वापस स्वीकार किया है और आज कहीं ना कहीं वो मुझे कुछ ना कुछ ज़िम्मेदारी देते हैं। अगर मैं उसको पूरी करता हूँ तो मैं उसमें मेरी होशियारी नहीं करता हूँ, इसके लिए भी मैं आज ईश्वर का आभारी हूँ। दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोगों ने मुझे शांति से सुना। Thank you very much, thank you all.